Hello student, welcome back to another video. तो आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं BA 2nd year का थर्ड सेमेस्टर मध्यकालीन इतिहास medieval history unit number second हम आपका कंप्लीट करवा रहे हैं। इस पे ऑलरेडी दो वीडियोस बन चुकी हैं, आज है हमारा डे नंबर थ्री। इससे पहले यूनिट नंबर वन हमने पूरा कंप्लीट कर लिया पाँच वीडियोस में। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज एक बार चैनल पे विजिट करके जरूर देखिएगा। तो पिछली दो वीडियोस में हमने प्लासी और बक्सर के युद्ध को लेकर के, जैसे इस यूनिट का नाम है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में आरोहण कैसे होता है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में कैसे आगे बढ़ती है, कैसे उसका व्यापार, उसका व्यवहार, उसका सेना, उसकी साम्राज्य कैसे बढ़ती है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में, और प्लासी और बक्सर के युद्ध का इस पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये हमको पढ़ना था। तो प्लासी और बक्सर के युद्ध के लिए हमको जो है एक पूरा पॉइंट ऑफ व्यू तैयार करना था, जिसमें हमें समझना था कि कौन क्या है। तो इसमें मेन इंपॉर्टेंट रोल निभाया था रॉबर्ट क्लाइव ने, और उसके बाद शुजाउद्दौला के बारे में हमने पढ़ा, मीर कासिम के बारे में पढ़ा, हमने जो है अलीनगर की संधि के बारे में पढ़ा। तो वो सारी चीज़ें पढ़ना इंपॉर्टेंट था, क्योंकि उससे पहले हम ये प्लासी के युद्ध के बारे में समझ ही नहीं पाते कि कौन क्या कर रहा है। तो हमने दो वीडियोस में उन चारों चीज़ों को कवर किया है, एक में दो को कवर किया है, क्लाइव और सिराजुद्दौला को, और हमने दूसरे वीडियो में कवर किया हुआ है कौन सा, मीर कासिम के बारे में और अलीनगर की संधि के बारे में। आज हम पढ़ने वाले हैं कि प्लासी का युद्ध क्यों, कारण, प्रभाव, महत्व तो क्या था, वो पढ़ने वाले हैं। तो अगर आप प्लासी के युद्ध के बारे में बात करें ना, तो प्लासी के युद्ध की शुरुआत की जो नींव होती है वो पड़ती है जब सिराजुद्दौला बैठता है बंगाल की गद्दी पर। जब ये बंगाल की गद्दी पर बैठता है तो इससे अंग्रेजों को काफ़ी प्रॉब्लम होती है और अंग्रेज इसका विरोध करने लगते हैं, इसके विरोध, इससे संघर्ष स्टार्ट कर देते हैं। कई सारी जगहों पर इन्होंने आक्रमण किया, अंग्रेजों ने कब्जा किया, फिर सिराजुद्दौला गया, इसने कब्जा किया। पहली वीडियो में अगर आप देखोगे तो समझ में आएगा कि क्लाइव से क्या-क्या इसकी चीज़ें स्टार्ट हुई, या फिर अलीगंज का जो समझौता हुआ, क्यों हुआ, क्या चीज़ें हुई, वो समझोगे आप, क्योंकि इससे पहले वो वीडियो देखना इंपॉर्टेंट है, अगर थोड़ा सा आपको समझने में दिक्कत होगी। क्लाइव ने नवाब पर अलीनगर की संधि तोड़ने का आरोप लगाया। अब अलीनगर की संधि क्या थी ये समझने के लिए पिछली वीडियो देखनी पड़ेगी, तो definitely you should check out the last video. तो अलीनगर की संधि तोड़ दिया नवाब ने, ऐसा क्लाइव ने इन पर आरोप लगाया। और ये आरोप लगा करके क्लाइव ने क्या किया कि तीन हजार की सेना लेकर के अपना आक्रमण कर दिया नवाब पर। अब ये तीन हजार की सेना लेकर के नवाब पर आक्रमण तो कर रहा है, बट नवाब के पास सेना कितनी है, तीस हजार की सेना है। तीन हजार की सेना के बदले तीस हजार, मतलब एक व्यक्ति पे दस लोग नवाब के पास है। नवाब की सेना इतनी बड़ी सेना होने के बावजूद भी हार जाती है क्लाइव से। क्यों? क्योंकि नवाब की सेना में थे मीर जाफर के सेनापति, और सेनापतियों ने, सेनानायकों ने धोखा दे दिया और उस टाइम पर इसकी पराजय हो जाती है सिराजुद्दौला की, और सिराजुद्दौला जाता है हार।
अब एक सिराजुद्दौला इतने बड़े क्षेत्र का नवाब, अब वो हार जाता है। अब वो जब हार जाता है तो फिर उस पर अधिकार हो जाएगा उनका, अंग्रेजों का, और वहीं से शुरुआत होती है अंग्रेजों की एक न्यू साम्राज्य को लेकर के। ओके, तो सबसे पहले हम जानते हैं कि इसके और क्या कारण थे प्लासी के युद्ध होने के। तो प्लासी के युद्ध होने के कई सारे कारण थे, जिनमें एक पहला कारण यह था कि सिराजुद्दौला का विवादा, अ, जो प्रद है, विवादग्रस्त था, उनका उत्तराधिकार, कि उत्तराधिकार किसको बनाया जाए, क्योंकि इनके बेटे जो थे उनकी तीन बेटियां थी, पुत्र नहीं थे, तो किसको बना दिया जाए। तो इसको लेकर के भी विवाद चलते रहे, उनकी सेना से कई लोग उठते रहे कि यार सेनापति हो गया और मंत्री हो गए कि हमें राज बनना है नवाब। तो इस, इसकी जो विवाद रही ना, वो अपने आपसी विवाद भी रहा और इसमें अंग्रेजों ने भी कई जगहों पर इसका क्या किया, उपयोग किया उस आपसी विवाद का, और उसको अपने राजनीतिक फायदे के लिए उपयोग किया। दूसरा हो गया अंग्रेजों द्वारा घसीटी बेगम का पक्ष लेना। घसीटी बेगम जो थी उसका पक्ष अंग्रेजों ने लिया था कई जगहों पर। अगर ब-, नवाब उस पर कुछ चीज़ें बोलता तो अंग्रेज घसीटी बेगम की तरफ से वो चीज़ें करते, तो इस वजह से भी सिराजुद्दौला को अंग्रेजों से चिढ़ थी। तीसरा था कृष्ण बल्लभ का मामला। अब कृष्ण बल्लभ का मामला क्या था? कृष्ण बल्लभ जो है ये बेटा है राजबल्लभ का। अब राजबल्लभ कौन है? राजबल्लभ है घसीटी बेगम का पूरा लेखा जोखा रखने वाला, उसकी संपत्ति, उसकी जागीर की पूरी सिक्योरिटी देने वाला कौन है? राजबल्लभ। तो राजवल्लभ घसीटी देवी से कनेक्टेड है और घसीटी देवी से विवाद चलता है किसका? नवाब का। अब नवाब साहब ने क्या किया कि इन्होंने कहा कि राजवल्लभ जो है ये हिसाब किताब में, लेखा जोखे में बहुत घट, अ, घपला कर रहा है, ये गलत कर रहा है, इसके खिलाफ एक्शन लिया जाए। तो राजवल्लभ ने क्या किया कि अपने बेटे कृष्ण वल्लभ को काफी संपत्ति, पैसे, जो भी चीजें थी वो लेकर के कृष्ण वल्लभ को क्या भेज दिया, अंग्रेजों के किले में भेज दिया, अंग्रेजों के पास भेज दिया बंगाल में, कि वहां पर ये सेफ रहेंगे। राजवल्लभ ने अंग्रेजों से कनेक्शन राजवल्लभ का है, क्योंकि अंग्रेज क्या कर रहे हैं, घसीटी बेगम का पक्ष ले रहे हैं, और घसीटी बेगम की तरफ से कौन खड़ा है, राजवल्लभ। तो राजवल्लभ ने अपने बेटे कृष्ण वल्लभ को अंग्रेजों के पास भेज दिया कि वो उनकी सुरक्षा में, उनकी शरण में रहेगा। तो फिर क्या हुआ, नवाब ने क्या किया, नवाब ने अंग्रेजों के पास लेटर भेजा, अंग्रेजों को ये बताया कि मुझे कृष्ण वल्लभ वापस चाहिए, मुझे कृष्ण वल्लभ को वापस दो। तो अंग्रेजों ने मना कर दिया कि नो, कृष्ण वल्लभ को हम वापस नहीं देंगे। और जब उन्होंने ये चीज़ मना किया कि हम कृष्ण वल्लभ को वापस नहीं कर रहे हैं तुम्हें, या तुम्हें सौंप नहीं रहे हैं, तो फिर नवाब को काफ़ी चीज़ें बुरी लगी और नवाब गुस्सा हुआ। कि चौथी चीज़ है अंग्रेजों द्वारा किलाबंदी। अब इसके बाद क्या हुआ, धीरे धीरे अंग्रेजों ने अपनी किलाबंदी करना स्टार्ट कर दिया, अपने किला जो भी थे उस पर अपनी सेना, अपना फोर्स, अपनी सिक्योरिटी बढ़ानी स्टार्ट कर दिया। तो इससे भी काफ़ी बुरा लगा नवाब को कि यार ये तो हमारा अधिकार है, ये तो हमारा राइट है, ये क्यों कर रहा है, इसको ये रा-, करने का अधिकार किसने दिया कि वो किलाबंदी कर ले।
अगला चीज है नवाब का भय। नवाब का भय दिन ब दिन बढ़ता जा रहा था, क्योंकि ये अंग्रेज क्या थे, एक एक करके कई जगहों पर थोड़ा-थोड़ा करके अपनी राज्य बढ़ा रहे थे, अपनी साम्राज्य बढ़ा रहे थे। अंग्रेजों का घसीटा बेगम की तरफ वो चीज़ें थी, कृष्ण वल्लभ राजवल्लभ से कनेक्शन थे, कई सारी चीज़ें ऐसी होती जा रही थी। अवध के नवाब से लड़ाई हो, वहाँ पर जीतना हो, तो धीरे-धीरे ऐसा हो रहा था कि वो बढ़ रहे थे अंग्रेज। तो इसका भी नवाब को भय था कि यार ये तो हमारे राज्य पर भी कब्जा कर लेगा, धीरे-धीरे करके। अगला चीज़ है आपका अंग्रेजों द्वारा व्यापारिक सुविधाओं का दुरुपयोग करना। अंग्रेजों को जो व्यापारिक सुविधाएं दी गई थी, धीरे-धीरे दिल्ली सम्राट के द्वारा जो सुविधा दी गई थी, उन सुविधाओं का दुरुपयोग करने लगे। सुविधाएं जो भी दी जाती हैं उनके बदले कुछ ना कुछ उनको चाहिए वापस, टैक्स हो गया तो उन टैक्स में घपलाबाजी करना हो गया, टैक्स ना देना, अलग-अलग बहाने क्रिएट करना, तो बहुत सारी चीज़ें अंग्रेज कर रहे थे जो कि उनकी जो सुविधाएं मिल रही थी उसका दुरुपयोग हो रहा था। उसके बाद ड्रेक द्वारा नवाब की मांगों को ठुकराना। ड्रेक ने नवाब की मांगों को ठुकरा दिया था। नवाब ने, अ, नवाब को आपसी प्रॉब्लम्स भी थे, देव, देवराज लोग थे, उनका, उनका गद्दी लेना, मतलब कि नवाब की गद्दी लेने के लिए देवराज हमेशा लड़ रहे थे, तो उन लोगों के विरुद्ध युद्ध करने के लिए ड्रेक से, अ, नवाब ने सहायता मांगी, लेकिन ड्रेक ने वहां पर नवाब की बात नहीं रखी, मना कर दिया। तो ये सारे कारण कहीं ना कहीं धीरे-धीरे पक रहे थे, पक रहे थे, क्योंकि कोई भी चीज़ ना ऐसे डायरेक्ट नहीं होता है अचानक ही कि आज ही सारी चीज़ें फाइनल, नो। कोई भी चीज़ जब होती है उसके पीछे कुछ रीज़न होते हैं, कुछ धीरे-धीरे छोटी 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 चीज़ें बढ़ती हुई जब बड़ी हो जाती हैं तब वो फटता है। ओके, तो ये सारे रीजन रहे कहीं ना कहीं युद्ध के। और फिर नवाब के ऊपर क्लाइव ने आक्रमण कर दिया, तो नवाब ने कहा कि अब तो आर पार ही होगा पूरा। तो इस तरह से प्लासी का युद्ध होता है। अब बात करते हैं जब ये युद्ध हो गया तो इसका परिणाम क्या निकला। युद्ध हुआ, युद्ध में नवाब तीस हजार की सेना के साथ आया, फिर भी हार गया। तो क्या हुआ कि नवाब के हार जाने के बाद मीर जाफर को नवाब बना दिया गया बंगाल का। मीर जाफर को क्या किया गया, बंगाल का नवाब बना दिया गया। दूसरी, अ, जो है परिणाम क्या निकला कि कंपनी को काफी धन, काफी रुपया पैसा मिला सिराजुद्दौला को हराने के बाद। उसके बाद जो ये सिराजुद्दौला के साथ लड़ाई हुई थी ना, इसमें, अ, अमी चंद का साथ लिया था अंग्रेजों ने, और अमी चंद को झूठी संधि के, अ, विषय में बताया कि हम संधि कर रहे हैं, तुमको ये प्रॉफिट मिलेगा, और उसके बाद उसको कुछ भी नहीं दिया। तो ये भी प्रॉफिट अंग्रेजों को मिल गया। कंपनी ने कोलकाता में जो है टकैसाल खोला। टकैसाल मतलब कि कंपनी ने अपनी कंपनी को बढ़ाने के लिए, व्यापार को बढ़ाने के लिए और अपनी सेना को मजबूत करने के लिए टकैसाल खोला। कंपनी को कुछ हिस्सों की जमींदारी मिल गई, मतलब कि बंगाल के कुछ हिस्सों की जमींदारी करने का भी अधिकार किसको मिल गया, कंपनी को मिल गया। तो ये सारे परिणाम निकले कंपनी को। अब इस युद्ध का महत्व क्या है हमारे भारतीय इतिहास में, क्योंकि ये प्लासी और बक्सर का युद्ध बहुत महत्वपूर्ण है। ये इसके बारे में आप कोई भी एग्जाम देखो, अगर आप Medievalhistory पढ़ रहे हो ना, तो ये क्वेश्चंस आते ही हैं। तो क्या महत्व रहा है प्लासी के युद्ध में? तो सबसे पहली चीज ये हुई कि बंगाल में अंग्रेजी सत्ता की स्थापना हो गई।
अभी तक अंग्रेज बंगाल में क्या थे, अपना व्यापार चला रहे थे और अपने किले उले में थोड़ा बहुत चीज़ें चल रही थी, उनकी एक्टिविटी चल रही थी, कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत चीज़ें होती रहती थी। लेकिन जब ये युद्ध में इन्होंने बंगाल के नवाब को ही हरा दिया तो अब बंगाल में इनकी सत्ता आ गई, अंग्रेजों की सत्ता की स्थापना हो गई बंगाल में। दूसरी चीज़ है कंपनी के आर्थिक लाभ हुए, मतलब जब जीतोगे तो वहां पर बहुत सारे रुपए, पैसे, हीरे जवाहरात वो लेके जाते हैं, तो कंपनी को आर्थिक लाभ हुआ। नैतिक प्रभाव डिफरेंट हुआ, क्योंकि पहले नैतिक प्रभाव बंगाल में नवाब का था, अब नैतिक प्रभाव स्टार्ट हो रहा है अंग्रेजों का। अगला, कंपनी के स-, के सामान में <laughs> वृद्धि लिख दिया मैंने, सॉरी, वृद्धि हुई। कंपनी का जो सामान था, जो चीज़ें थी, उनमें क्या होगा, वृद्धि हो रहा है, क्योंकि चीज़ें पा रहे हैं वहां से, इकट्ठा कर रहे हैं। फ्रांसीसियों का पतन हो गया इस युद्ध में, क्योंकि फ्रांसीसी लड़ रहे थे नवाब की तरफ से, तो इनका भी पतन हो गया इस युद्ध में, और अंग्रेजों का पूरी शासन व्यवस्था बढ़ती जा रही थी। उत्तर भारत की विजय में पहला स्थान ये था, और यहां से उत्तर भारत में विजय प्राप्त करने और उत्तर भारत में शासन करने के लिए अधिकार मिला। इतिहासकारों का यह मानना है कि भारतीय इतिहास में महत्वपूर्ण युद्धों में इस युद्ध के जितना कोई भी युद्ध जो है इंपैक्ट नहीं डाला, किसी भी युद्ध का प्रभाव इस युद्ध के बराबर नहीं था। इस युद्ध से अंग्रेजी शासन को नींव मिली और अंग्रेजी शासन भारतीय राज शासन व्यवस्था में एंट्री करती है पावरफुल तरीके से, और बंगाल पर इसका शासन बन जाता है। तो ये था हमारा डे नंबर थ्री, जिसमें हमने पढ़ा प्लासी के युद्ध के बारे में कि प्लासी का युद्ध क्या था, क्यों हुआ, कारण क्या थे, परिणाम क्या थे, महत्व क्या था, वो सारा कुछ इस वीडियो में जाना। तो I hope ये वीडियो तुम्हें समझ में आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए। पहली बार इस चैनल पे आए हैं तो please visit the channel, if you think it is valuable तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, एंड आने वाली वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर दीजिएगा। ओके मेरे दोस्त, तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।